हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके साथ इस beautiful design की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। ये बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा design है। इसे आप Ladies के, jents के या बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। आप पूरी बाजू का cardigan बना लीजिए या jacket बनाइए या बच्चों के लिए कोई भी प्रोजेक्ट, कैप वगैरह बना रहे हो, ग्लव्स बना रहे हो, किसी भी चीज़ में डाल सकते हो। ये बहुत सुंदर लगेगा बनकर। इसे बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए वो एट एट के मल्टीपल से होंगे और लास्ट में आपके छः फंदे एक्स्ट्रा होने चाहिए। चार फंदे पैटर्न को इक्वल करने के लिए और दो फंदे दोनों तरफ से एक एक फंदा एस स्टिच का होगा। ये सीधी तरफ से design हमारा ऐसे और उल्टी तरफ से भी बिल्कुल फिनिशिंग से बनता है इस तरह से। लेकिन बनाने में ये बहुत ज़्यादा इजी design है। चाहे आप तीन प्लाई wool से बना लीजिए, देखिए, चाहे आप सिंगल wool से बनाएंगे तो दोनों से ये इस तरह से बहुत ही अच्छा design आपका बनकर आएगा। तो चलिए जल्दी से शुरू कर लेते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए सिलाई में यहाँ पर फंदे डाल लिए हैं मैंने और design की फर्स्ट रो जो सीधी तरफ से ही बनकर आएगी। तो सीधी तरफ से design की फर्स्ट रो देखिए कैसे बनेगी। पहला फंदा एस स्टिच का है, बनाइए चाहे उतारिए, ये आपकी मर्जी है। तो पहले फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे। एक फंदा उल्टा बनाने के बाद फिर धागा अपनी तरफ रखेंगे क्योंकि यहाँ पर हमने जाली डालनी है और इन दो फंदों को इस तरह से पीछे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे। यहाँ पर जाली भी आ गई, दो का एक भी हो गया, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। ठीक है, ये चार फंदों का design हो गया हमारा। अब धागा दूसरी तरफ कर लेना है हमने। दो फंदे ये आगे वाले छोड़ेंगे, ये दो फंदों में इस तरह से सिलाई डालेंगे आगे से। अब इन दो फंदों को निकालेंगे, पीछे से देखिए इस तरह से लेफ्ट नीडल में ले लेंगे। अब इसे आगे से इस तरह से डाल लेंगे और इन चारों फंदों को हमने सीधा ही बना लेना है। एक, दो, तीन और ये चार। अब ये friends, जैसे मैंने आपको बताया कि आठ फंदों का design है, इन्हीं आठ फंदों को बार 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 पूरी सिलाई में हमने रिपीट करना है। एक फंदा उल्टा बनाएंगे, जाली डालेंगे, दो का एक करेंगे, फिर से एक फंदा उल्टा, फिर दो फंदों को ट्विस्ट करेंगे आगे से हमने यहाँ पर आगे ले आए। ठीक है, लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट किया हमने फंदों को। तो इस तरह से चारों फंदों को ट्विस्ट करने के बाद सीधा बना लिया। अब इसी design को फिर से मैं रिपीट करके दिखाती हूँ। तो धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा पहले तो उल्टा बना लेंगे, फिर धागा अपनी तरफ रखेंगे, एक, ये दो, इन दोनों फंदों में पीछे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे।
दो का एक करने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा दूसरी तरफ करेंगे, ये दो फंदे आगे वाले छोड़ेंगे, इन पीछे वाले दोनों फंदों में इस तरह से सिलाई डालेंगे, निकाला, इन दो फंदों को लिया ये ऐसे पीछे, इन दो फंदों को आगे ले आए। अब इन चारों फंदों को हमने सीधा ही बना लेना है। एक, दो, तीन और ये चार। ऐसे ही आपकी सिलाई में जितने भी फंदे हैं सारे ऐसे ही बनाते जाएंगे। लास्ट में देखिए क्या करना है, हमने एक फंदा उल्टा बनाना है, धागा अपनी तरफ रखना है, इन दोनों फंदों में सिलाई डालेंगे पीछे से, दो का एक कर देंगे। दो का एक करने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे। ये मेरे से एक फंदा ज़्यादा बन गया है तो लास्ट एस स्टिच के फंदे को हम सीधा ही बना देंगे। इस तरह से करते हुए design की पूरी फर्स्ट रो हमने बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब सेकंड रो देखिए, उल्टी तरफ से हमने सेकंड रो को कैसे बनाना है। फर्स्ट फंदे को उतारना है, धागा दूसरी तरफ कर लेना है, एक फंदा हम सीधा बनाएंगे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक ये फंदा एक ये जाली वाला, फिर धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और ये चार। अब इन्हीं आठ फंदों को पूरी सिलाई में हमने बार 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 रिपीट करते जाना है। फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, फिर एक फंदा सीधा बनाएंगे, दो फंदे उल्टे, फिर एक फंदा सीधा, चार फंदे उल्टे, फिर से इसी design को रिपीट करेंगे। धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। लास्ट में देखिए ये धागा दूसरी तरफ करते हुए एक फंदा सीधा बनाएंगे, दो फंदे उल्टे बना लेंगे, फिर एक फंदा सीधा बनाएंगे और एक फंदा उल्टा, इस तरह से। इस तरह से करते हुए design की सेकंड रो बनाकर पूरी कंप्लीट कर लेंगे। अब रो थर्ड बनानी है हमने सीधी तरफ से, तो रो थर्ड को देखिए कैसे बनेगी। फर्स्ट फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ रखेंगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे। अब पहले हमने धागा अपनी तरफ रखते हुए ऐसे दो फंदों में सिलाई डाली थी, पीछे से दो का एक किया था और जाली डाली थी इधर वाली साइड। अब हमने क्या करना है, धागा दूसरी तरफ करना है, एक फंदा ये एक ये, इन दोनों में आगे से सिलाई डाल लेंगे इस तरह से, दो का एक कर देंगे। दो का एक करने के बाद धागा अपनी तरफ करेंगे, इस तरह से सिलाई पर बल देंगे उल्टे की तरफ से, और ये एक फंदा उल्टा। पहले हमने जाली इधर डाली थी, इस बार जाली इसकी इधर आएगी, ठीक है। धागा दूसरी तरफ करेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार। अब इसी design को पूरी सिलाई में हमने बार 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 रिपीट करना है। एक फंदा उल्टा बनाएँगे, आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक करेंगे, जाली डालेंगे, एक फंदा उल्टा, चार फंदे सीधे। फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएँगे, धागा दूसरी तरफ कर लेंगे, इन दोनों फंदों में आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, इस तरह से सिलाई पर बल देंगे और एक फंदा उल्टा बना लेंगे। ठीक है, जाली जरूर डालनी है हमने, नहीं तो फंदे कम हो जाएंगे और design भी नहीं बनेगा हमारा। फिर चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा दूसरी तरफ करेंगे, इन दोनों फंदों में आगे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे, धागा अपनी तरफ इस तरह से सिलाई पर बल देंगे तो एक फंदा उल्टा बना लेंगे। अब ये एक फंदा सीधा। इस तरह से करते हुए design की थर्ड रो पूरी बनाकर हम कंप्लीट कर लेंगे। अब रो फोर्थ बनानी है हमने, और रो फोर और जितनी भी रो उल्टी तरफ से बनेगी ना, जैसे हमने अपनी सेकंड रो बनाई है सेम टू सेम वैसे ही बनती जाएगी। बस आपने अब फंदों पर फंदे बनाते जाना है। एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, धागा दूसरी तरफ, फिर से ये सीधे फंदे को सीधा बनाएंगे। देखिए विजिबल होने लग गए हैं। अब तो सिर्फ फंदों पर फंदों को हमने बनाते ही जाना है। एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, अब ये एक, ये दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, फिर से ये चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर धागा दूसरी तरफ, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा। अब friends ये चार सिलाइयों का हमारा design है। इन्हीं चार सिलाइयों को सेम टू सेम ऐसे ही हमने पूरी design में बार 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 रिपीट करते जाना है। अब फिर से मैं एक बार आपको फर्स्ट रो बनाकर दिखाती हूँ ताकि design अच्छे से आपको दिखाई दे। तो पहले फंदे को उतारेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे, फिर धागा अपनी तरफ रखना है। देखिए एक फंदा ये, एक फंदा ये, इन दोनों में पीछे से सिलाई डालनी है, धागा अपनी तरफ रखते हुए, क्योंकि इस बार इधर जाली डालेगी जैसे फर्स्ट रो में डाली थी हमने। ठीक है, फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। अब धागा दूसरी तरफ कर लेना है हमने। धागा दूसरी तरफ करते हुए आगे वाले दो फंदों को छोड़ेंगे, ये पीछे वाले दो फंदों में आगे से इस तरह से सिलाई डालेंगे हम। छोड़ा, अब पीछे से ऐसे ले लिए, आगे से राइट ले आए। अब इन चारों फंदों को सीधा बना लेंगे। एक, दो, तीन और ये चार। अब इन्हीं आठ फंदों को देखिए, बार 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 पूरी सिलाई में आपने रिपीट करते जाना है। धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा बनाएंगे, आगे रखेंगे धागे को क्योंकि यहाँ पर जाली डालनी है, और इन दोनों फंदों को पीछे से सिलाई डालते हुए दो का एक कर देंगे। धागा अपनी तरफ फिर से एक उल्टा फंदा, धागा दूसरी तरफ, दो आगे वाले फंदे छोड़ेंगे, इन दो फंदों में सिलाई डालेंगे पीछे से, आगे से सॉरी, इन फंदों को निकाला, पीछे से ऐसे लेफ्ट नीडल में ले लेंगे, इन्हें आगे से आगे ही डाल लेंगे और ये चारों फंदों को सीधा बना लेंगे। बिल्कुल सेम टू सेम वैसे ही देखिए जैसे मैंने आपको फर्स्ट रो डालकर दिखाई थी, सेम उन्हीं फंदों पर मैंने फंदे डाले हैं। तो इन्हीं चार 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 सिलाइयों को आपने बार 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 रिपीट करते जाना है, तो आपका बहुत ही सुंदर बहुत प्यारा design बनकर रेडी हो जाएगा। देखिए सेकंड रो बिल्कुल वैसे ही आएगी, सेकंड और इस design में जितनी भी सिलाइयाँ डालेंगी सेम वैसे ही देखिए फंदों पर फंदे बनाते जाएंगे। ठीक है, आगे से देख लीजिए, अब आपको design पता लगने लग गया ना। देखिए ये जिग जैग बन रहेगा, यहाँ पर केबल बनेगी। अब इसी design को आगे आगे आप बनाते जाएंगे तो इस तरह से बहुत ही beautiful design आपका रेडी हो जाएगा बनकर। तो अगर आज का ये design आपको पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा हो और ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ Channel को ज़रूर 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 सब्सक्राइब करना है आपने। वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.